तो हेलो बच्चों, strategies for enhancement in food production हम लोग चैप्टर पढ़ रहे थे और इस चैप्टर में हम लोग आ गए थे अपने अगले पार्ट में। और इस क्लास में या बोला जाए इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं plant breeding प्रोसेस को। ठीक है, हम लोग डिस्कस करने वाले हैं किसको? Plant breeding प्रोसेस को। और plant breeding का जो प्रोसेस है हम देखेंगे कि कौन-कौन से स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं इस प्रोसेस में और उन स्टेप्स में क्या स्पेशल पॉइंट्स आते हैं जिनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले एक एक करके यहीं से शुरुआत करते हैं। Main steps in plant breeding, तो एक ओवरव्यू देखते हैं plant breeding के स्टेप्स का और फिर हम लोग शुरुआत करेंगे plant breeding के प्रोसेस की। तो सबसे पहला जो स्टेप आता है वो है कलेक्शन ऑफ वेरिएबिलिटी। क्या होता है कलेक्शन, अभी मैं पहले आपको ओवरव्यू इसका बता दूं, फिर डिटेल हम इसका जो है डिस्कशन करेंगे। कलेक्शन ऑफ वेरिएबिलिटी मतलब जिन प्लांट्स के बीच में हमें ब्रीडिंग करानी है, ठीक है, तो उनके जितने भी पॉसिबल, अ, स्पेसिमेंट्स हमें अवेलेबल मिल सक मिल पाए, जितने भी पॉसिबल वेराइटीज़ हमें अवेलेबल मिल पाए, और इसीलिए हम उन्हें वेरिएबल्स कह रहे हैं, क्योंकि अलग-अलग वैरायटी की अलग-अलग प्रॉपर्टी होती है, अलग-अलग कैरेक्टर होते हैं। तो अलग-अलग जितनी भी तरह की वैरायटीज़ हमें मिल पाए उन सभी को एक साथ कलेक्ट करना कहलाता है कलेक्शन ऑफ वेरिएबिलिटी, या इसे एक और नाम देते हैं कलेक्शन ऑफ germplasm. ठीक है, कलेक्शन ऑफ वेरिएबिलिटी या इसे कहा जाता है कलेक्शन ऑफ germplasm. Germplasm क्यों? क्योंकि अलग-अलग तरह के ऑर्गेनिजम्स को हम एक साथ कलेक्ट कर रहे हैं, अलग-अलग तरह के germplasm को हम एक साथ कलेक्ट कर रहे हैं, और इसीलिए हम इसे कलेक्शन ऑफ germplasm भी कहते हैं। दूसरा आता है evaluation and selection of parent, यानी अब हमने जितनी भी वैरायटीज, जितने भी स्पेसिमेन इकट्ठा किए हैं, उनमें से किसको हम एज ए पेरेंट चूज करने वाले हैं, यानी किनके बीच में हम ब्रीडिंग का प्रोसेस परफॉर्म करने वाले हैं, उन्हें चूज करना पड़ेगा। यानी हम चूज करेंगे कि हमारे डिजायर्ड कैरेक्टर वाली वैरायटी कौन सी है जिनको लेकर हम क्रॉसिंग या ब्रीडिंग का प्रोसेस परफॉर्म करने वाले, तो उन्हें कहा जाता है, इस स्टेप को कहा जाता है इवैल्यूएशन। पहले इवैल्यूएट करेंगे, देखेंगे किसमें कौन से खास क्वालिटीज़ हैं, किसमें प्रोडक्शन ज़्यादा है, किसमें डिजीज़ रेजिस्टेंस ज़्यादा है, ये सारा इवैल्यूएशन कर लेंगे। तो फिर उसके बाद हम सेलेक्ट करेंगे कि हमें कौन सी दो वैरायटी को लेकर ब्रीडिंग करानी है। हमें ऐसी वैरायटी चाहिए इसमें एक में डिजीज़ रेजिस्टेंस ज़्यादा हो, हमें ऐसी वैरायटी चाहिए जिसमें प्रोडक्टिविटी ज़्यादा हो। तो ऐसी अलग-अलग वैरायटीज़ को हम एनालाइज करेंगे कि किसमें क्या खासियत है, किसमें क्या कमी है, किसमें क्या काबिलियत है, ये सब हम इवैल्यूएट करेंगे। थर्ड स्टेप पे आते हैं जो है cross hybridization among selected parents, यानी जो पेरेंट्स हमने सेलेक्ट किए हैं ठीक है, जो हमारे डिजायर्ड कैरेक्टर वाले दो पेरेंट हैं, एक में मान लो प्रोडक्टिविटी ज़्यादा है वो डिजायर्ड कैरेक्टर है, दूसरे में मान लो डिजीज रेजिस्टेंस ज़्यादा है वो डिजायर्ड कैरेक्टर है। तो जो ये हमने अलग-अलग डिजायर्ड कैरेक्टर वाले पेरेंट्स जो हमने चूज किए हैं, इन्हीं पेरेंट्स का हम क्या कराएँगे, क्रॉस हाइब्रिडाइजेशन कराएँगे। ठीक है, इन्हीं पेरेंट्स का क्या कराएँगे, क्रॉस हाइब्रिडाइजेशन कराएँगे, किसमें, सेलेक्टेड पेरेंट्स में। और इसी क्रॉस हाइब्रिडाइजेशन से हमें क्या मिलेंगे, इनके हाइब्रिड्स मिलेंगे, इनके रिकॉम्बिनेंट्स मिलेंगे। और फिर उन रिकॉम्बिनेंट्स का हम सिलेक्शन करेंगे, उनके हाइब्रिड्स का, उनकी नेक्स्ट जनरेशन जो ऑफस्प्रिंग मिलेंगे उन ऑफस्प्रिंग का हम सिलेक्शन करेंगे और ये सेलेक्ट करेंगे कि कौन से ऐसे हाइब्रिड्स हैं। मान लीजिए हमने दो प्लांट के बीच में क्रॉसिंग कराई और हमें दस तरह के हाइब्रिड मिले अलग-अलग। अब उनमें कौन सा हाइब्रिड सुपीरियर कैरेक्टर वाला है, यानी कौन सा वो हाइब्रिड है जिसकी हमें ज़रूरत थी और उसको हम चूज करेंगे। तो जिसकी हमें ज़रूरत थी यानी वो कौन सा है, सुपीरियर रिकॉम्बिनेंट है। ठीक है, जिसकी हमें ज़रूरत थी वो कौन सा है, सुपीरियर रिकॉम्बिनेंट है। तो सुपीरियर रिकॉम्बिनेंट को हम चूज करेंगे कि मान लीजिए दस हाइब्रिड मिले, उसमें से एक हमारे काम का है, वो सुपीरियर रिकॉम्बिनेंट हमने चूज किया। और उसके बाद उस सुपीरियर रिकॉम्बिनेंट की हम टेस्टिंग करेंगे कि क्या वास्तव में उस रिकॉम्बिनेंट में वो सुपीरियर कैरेक्टर प्रेजेंट हैं जिनकी हमने इच्छा की थी, यानी जो डिजायर्ड कैरेक्टर थे वो उनका कॉम्बिनेशन प्रेजेंट है या नहीं। और अगर प्रेजेंट है तो प्रेजेंट टेस्टिंग करने के बाद हम उसे रिलीज करेंगे मार्केट में और उसका कॉमर्शियलाइजेशन कराएँगे, जिससे हम उस डेवलप्ड वैरायटी को, उस डेवलप्ड ब्रीड को कल्टीवेटर्स को, नए कल्टीवेटर्स को यानी फार्मर्स को अवेलेबल करा सके। ठीक है, in the form of seeds. तो हम सुनते हैं ना कि सीड्स या बीज खरीदने के लिए, अनाज के जो बीज होते हैं, बीज खरीदने के लिए फार्मर्स क्या करते हैं, आ, जो है मार्केट से परचेज करते हैं। तो ये वही सीड्स होते हैं जिनको plant breeding से प्रोड्यूस कराया गया होता है, जिनमें डिजायर्ड कैरेक्टर वाले जीन प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, तो उनको पूरे इस प्रोसेस से गुजारा जाता है, तब वो सीड्स हमारे लिए मार्केट में अवेलेबल हो पाते हैं जिनमें डिजायर्ड कैरेक्टर प्रेजेंट हो। ठीक है, अब एक एक करके इन्हीं को देखते हैं, इन्हीं स्टेप्स को। सबसे पहला स्टेप आता है कलेक्शन ऑफ वेरिएबिलिटी। अब कलेक्शन ऑफ वेरिएबिलिटी यानी कलेक्शन ऑफ germplasm. ठीक है, याद रखना germplasm. क्या बोला गया है इसके बारे में, तो प्री एग्जिस्टिंग जेनेटिक वेरिएबिलिटी, यानी ऐसे हम प्लांट्स को, आ, ऐसे प्लांट्स को हम, ऐसे ब्रीड्स को, ऐसी वैरायटी को हम खोजेंगे जो पहले से ही प्रेजेंट है। ठीक है, हमारे आसपास, चाहे वो डोमेस्टिक फॉर्म में प्रेजेंट है या वाइल्ड फॉर्म में प्रेजेंट है, यानी जो भी हमारे आसपास अवेलेबल हो, मिल जाए, उन सभी को हम क्या करेंगे, कलेक्ट करेंगे। Either available in Available from wild relative of crop, चाहे वो वाइल्ड फॉर्म में अवेलेबल हो या डोमेस्टिक फॉर्म में यानी क्रॉप्स के फॉर्म में अवेलेबल हो। Collection and preservation of all wild varieties, species and relatives is a prerequisite for effective exploitation of natural genes. तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि हम अगर जो वाइल्ड वैरायटी है, ठीक है, वाइल्ड वैरायटी जितनी भी अवेलेबल हो पाए हम उनको एक साथ कलेक्ट करके प्रिजर्व कर लें, और उनके जितने भी रिलेटिव्स हैं उनको भी हम क्या कर लें, कलेक्ट करके प्रिजर्व कर लें। तो उससे क्या होगा, उन वाइल्ड वैरायटीज और उनके रिलेटिव्स जिनको हमने पहले से ही कलेक्ट करके प्रिजर्व कर लिया है, उनके एक्सप्लॉयटेशन के बाद भी हमें प्रॉब्लम नहीं होगी कि अगर किसी भी वजह से उनकी पॉपुलेशन इतनी कम हो जाती कि वो हमें फ्यूचर में आसानी से अवेलेबल ना हो पाए, तो अगर हमारे पास पहले से कलेक्शन है तो उस कलेक्शन की वजह से हम क्या कर सकते हैं, उन वाइल्ड वेराइटीज़ को हम आ, जो है स्टोर कर सकते हैं और अपने पास जो कलेक्शन है उसी कलेक्शन से उन्हें ऑब्टेन कर सकते हैं। दूसरा, इसी को हम कहते हैं germplasm कलेक्शन। इसी को क्या कहते हैं, germplasm collection. The collection of entire plant seed having all diverse allele for all gene in a given crop. तो यानी किसी भी एक क्रॉप में जितने भी उनकी वैरायटीज हैं, जितने भी उनमें जीन्स प्रेजेंट हैं, उन सभी को एक साथ हम कलेक्ट करते हैं, उनका एंटायर प्रोटोप्लाज्म हम कलेक्ट करते हैं, उनका एंटायर जीनोम कलेक्ट करते हैं, उनका पूरा जीन पूल कलेक्ट करते हैं। इसी को कहा जाता है कलेक्शन ऑफ germplasm. ठीक है, तो हम इसी को कलेक्शन ऑफ वेरिएबिलिटी या फिर कलेक्शन ऑफ germplasm कहते हैं। ठीक है, याद रखना, it is the first step involve in plant breeding. Plant breeding में इन्वॉल्व जो है ये फर्स्ट स्टेप होता है। तो plant breeding से बेनिफिट क्या होता है बच्चों, थोड़ा सा हम समझने की कोशिश करेंगे और एक पॉइंट समझ में आएगा कि हम लोग आजकल ऐसा देखते हैं ना, मार्केट में जाते हैं, मार्केट में हम मान लीजिए टोमेटो लेने जाएं, ठीक है, तो हमें ऐसे रेड कलर के टोमेटो दिखते हैं, जैसे यहाँ पर आपको दिख रहे हैं, ठीक है, ऐसे ही कुछ ऐसे एक साइज के, एक ही कलर के, एक ही शेप के, ऐसा लगता है ये फैक्ट्री से बन के आ रहे हैं। और ठीक वैसे ही अगर हम आ, आ, जो पंपकिन लेने जाएं, ठीक है, पंपकिन भी ऐसा लगता है एक ही शेप के, एक ही कलर के, एक ही साइज के, वो भी ऐसा लगता है फैक्ट्री से बन के आ रहे हैं, ठीक है। एक्चुअली फैक्ट्री से बन के नहीं आते, बट उनको प्रोड्यूस ऐसे कराया जाता है कि सेम डिजायर्ड कैरेक्टर वाले ऑफस्प्रिंग ही प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। यही बेनिफिट होता है किसका, plant breeding का।
ठीक है, सेकेंड स्टेप पे आते हैं evaluation and selection of parents, यानी जो germplasm हमने कलेक्ट किया है, जितनी भी अलग-अलग वैरायटीज हमने अलग-अलग प्लांट्स की कलेक्ट की हैं, अब उनमें से सबसे हमारे लिए जो सबसे डिजायर्ड कॉम्बिनेशन वाले पेरेंट्स कौन से हैं, डिजायर्ड कॉम्बिनेशन वाली वैरायटी कौन सी है। ठीक है, तो इसी को होगा कि जितने germplasm कलेक्ट किया है उसमें से उनको चूज कर पाना जिनको हम एज ए पेरेंट यूज करने वाले हैं। ठीक है, जिनको हम एज ए पेरेंट यूज करने वाले हैं उसे कहा जाता है evaluation and selection of parents. तो यहाँ पर आएगी बात, to identify plants with desirable combination of character, उनको खोज पाना जिन कैरेक्टर की हमें जरूरत है, जिनको मिलाकर हम नया हाइब्रिड बनाने की सोच रहे हैं। तो ऐसे इंडिविजुअल्स को सेलेक्ट कर पाना ही सिलेक्शन ऑफ पेरेंट्स कहलाता है। The selected plants are multiplied and used for hybridization. अब जिन प्लांट्स को हमने सेलेक्ट किया है उन्हें हम मल्टीप्लाई कर, कराते हैं जिससे कि उनका नंबर बढ़े, और नंबर बढ़ेगा तो फिर हम उन्हें हाइब्रिडाइजेशन में यूज करेंगे। और इससे क्या होता है, प्योर लाइंस आर क्रिएटेड, यानी होमोजाइगस, होमोजाइगस एलील वाले, अ, इंडिविजुअल्स को प्रोड्यूस कराया जाता है, यानी सेम टाइप के एलील वाले इंडिविजुअल्स को प्रोड्यूस कराया जाता है, प्योर लाइन, अ, कैरेक्टर वाले इंडिविजुअल्स को प्रोड्यूस कराया जाता है। किससे? Evaluation and selection of parents. Third step पर आते हैं। थर्ड स्टेप क्या कह रहा है कि जो हमने पेरेंट्स को सेलेक्ट किया है, ठीक है, जो हमने पेरेंट्स को सेलेक्ट किया है उन पेरेंट्स का क्रॉस हाइब्रिडाइजेशन कराना, ठीक है, क्रॉस हाइब्रिडाइजेशन यानी उनके बीच में ब्रीडिंग कराना, हाइब्रिडाइजेशन कराता है। जैसे यहाँ पर देखेंगे आप, यहाँ पर हमने एक कॉर्न का एक पेरेंट हमने लिया जिसकी लेंथ जो है ना, लेंथ ज्यादा है, ठीक है, क्या है, लेंथ ज्यादा है। दूसरा ऐसा लिया जिनमें नंबर ऑफ ग्रेन्स जो है ज्यादा, एकदम कॉम्पैक्ट फॉर्म में। अब इन दोनों में एक की कॉर्न की लेंथ ज्यादा, एक में उनका, अ, नंबर ज्यादा। अब इन दोनों को हमने क्या किया, इन दोनों को क्रॉस कराया और हमें जो हाइब्रिड मिला इसमें देखो ओवरऑल कॉर्न की लेंथ भी ज्यादा है और उसमें नंबर भी ज्यादा है। तो यही है इनब्रीड इनब्रीड, दो अलग-अलग ब्रीड के ऑफस्प्रिंग को, दो अलग-अलग ब्रीड के पेरेंट्स को, नॉट ऑफस्प्रिंग, दो अलग-अलग ब्रीड के स्पेसिमेंट्स को, पेरेंट्स को हाइब्रिडाइज कराएँ जिससे हमें एक हाइब्रिड मिले जिसमें दोनों के ही डिजायर्ड कैरेक्टर मिले, ठीक है, जिसमें दोनों के ही डिजायर्ड कैरेक्टर मिले। यहाँ पे हमें एक बेस्ट एग्जांपल दिख रहा है कि एक डिजायर्ड कैरेक्टर इसका है, इसमें भाई नंबर ऑफ ग्रेन्स कम है लेकिन इसकी लेंथ ज्यादा है, इसमें नंबर ऑफ ग्रेन्स ज्यादा है लेकिन इसकी लेंथ कम है। हम इन दोनों को, दोनों का डिजायर्ड कैरेक्टर है क्या अलग-अलग, इसका लेंथ ऑफ कॉर्न और इसका नंबर ऑफ ग्रेन्स, दोनों का हमने एक हाइब्रिड ऑब्टेन किया जिसमें इसकी लेंथ भी ज्यादा है और नंबर ऑफ ग्रेन्स भी ज्यादा है।
तो यही बेनिफिट होता है बच्चों हाइब्रिड का। हमें डिजायर्ड कैरेक्टर पहचानना पड़ता है कि किन कैरेक्टर्स को हम डिजायर्ड कैरेक्टर की तरह लेकर अपना हाइब्रिडाइजेशन आगे बढ़ाएंगे, और हाइब्रिडाइजेशन आगे बढ़ाएंगे तो हम ये ऑब्टेन कर पाएंगे कि किन कैरेक्टर वाले इंडिविजुअल्स की हमें रिक्वायरमेंट है। ठीक है, the desired character have to be combined from two different plant parent to form a hybrid. के हमें दो अलग-अलग प्लांट पेरेंट से डिजायर्ड कैरेक्टर ऑब्टेन करने पड़ेंगे जिससे कि हमें क्या मिले, हाइब्रिड मिले। एग्जाम्पल, यहां पर एक एग्जाम्पल लिया है, high protein quality of one parent is combined with disease resistance from other parent. दो हमने पेरेंट की बात कही, हमने कहा मान लो ए और बी दो पेरेंट हैं, एक में डिजीज रेजिस्टेंस ज्यादा है, प्रोडक्टिविटी कम है, दूसरे में प्रोडक्टिविटी ज्यादा है, डिजीज रेजिस्टेंस कम है। हम इनको हाइब्रिडाइज कराते हैं और एक सी ऑब्टेन करते हैं, हाइब्रिड ऑब्टेन करते हैं जिसमें डिजीज रेजिस्टेंस भी ज्यादा हो और प्रोडक्टिविटी भी ज्यादा हो। तो दो डिजायर्ड कैरेक्टर वाले पेरेंट्स को मिलाकर हम उनमें हाइब्रिडाइजेशन कराते हैं और ऐसे हाइब्रिड बनाते हैं जिनमें दोनों के ही डिजायर्ड कैरेक्टर प्रेजेंट हो। जैसे यहां पर एक हाइब्रिड है जिसमें दोनों के ही डिजायर्ड कैरेक्टर प्रेजेंट है, length of corn and number of grains. लेकिन कुछ ड्रॉबैक भी हैं, ड्रॉबैक भी हैं भाई। क्या ड्रॉबैक जरा देखते हैं। वेरी टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है ये प्रोसेस जो है वो बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है and tedious process, very time consuming and tedious process. Since the pollen grain have to be collected and placed on the stigma of female plants. तो एक बड़ा टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है और टाइडियस प्रोसेस है जिसमें पॉलन ग्रेन्स को कलेक्ट करना और उसे स्टिग्मा पर जो है प्लेस करना। The hybrids may not combine with desirable character. तो ऐसा भी हो सकता है कि हाइब्रिड्स में डिजायरेबल कैरेक्टर जो है कंबाइन ना हो। Usually only one in few hundred और to a thousand cross show the desirable combination. तो सैकड़ों या हजारों में कोई एक कॉम्बिनेशन हमें ऐसा मिलता है जिसमें डिजायर्ड कैरेक्टर वाले कॉम्बिनेशन प्रेजेंट हो और हमें हाइब्रिड मिले। हमें उसी एक की जरूरत है, हमें उसी एक की जरूरत है। कैसे? जैसे हमने मान लो हमने दो चीजें कही, ए पेरेंट है जिसमें डिजीज रेजिस्टेंस ज्यादा है, प्रोडक्टिविटी कम है। बी पेरेंट है जिसमें प्रोडक्टिविटी ज्यादा है, डिजीज रेजिस्टेंस कम है। हमने बोला हम सी ऑब्टेन करेंगे जिसमें प्रोडक्टिविटी भी ज्यादा मिले और डिजीज रेजिस्टेंस भी ज्यादा मिले। हो सकता है हमें डी मिल जाए जिसमें प्रोडक्टिविटी भी कम हो और डिजीज रेजिस्टेंस भी कम हो। ऐसा ही एक एग्जाम्पल मैं आप लोगों से डिस्कस करता हूं कि एक साइंटिस्ट था, ठीक है, एक साइंटिस्ट था, उन्होंने क्या किया, एक कैरेट प्लांट लिया, कैरेट, और एक कॉलीफ्लावर लिया, फूल गोभी, कैरेट लिया और कॉलीफ्लावर, उनने उनको बीच में क्रॉस कराया और बोला कि हम एक ऐसा हाइब्रिड बनाएंगे जिसमें शूट मिलेगा कॉलीफ्लावर का और रूट मिलेगा कैरेट का। वाह जी वाह, मतलब ऊपर जो है जमीन के ऊपर हमें फूल गोभी मिलेगी, ऊपर से हमें फूल गोभी मिलेगी और नीचे हमें कैरेट मिलेगा। वाह भाई वाह, एक ही प्लांट में दो दो प्रोडक्ट मिल रहे हैं, ठीक है। और उनने हाइब्रिड किया, सफल हो गए, दोनों का हाइब्रिड बना, लेकिन बना एकदम उल्टा। कैसा बना भाई? कॉलीफ्लावर का रूट मिला और कैरेट का शूट मिला, दोनों का हाइब्रिड मिला। लेकिन ऐसा जरूरी नहीं कि हर समय वही हमें डिजायर्ड कैरेक्टर वाला हाइब्रिड मिल पाए जिसकी हमें जरूरत हो सकता है, उल्टा भी हो सकता है, और उल्टा हो गया तो खेल खराब हो सकता है। तो सैकड़ों हजारों में सैकड़ों हजारों हाइब्रिड बनाएंगे तब जाके कोई एक हमें डिजायर्ड कैरेक्टर वाला हाइब्रिड मिलेगा जिसमें दोनों सेलेक्टेड पेरेंट के डिजायर्ड कैरेक्टर प्रेजेंट हो। ठीक है, अब क्या हो गया, मान लीजिए हमें जितने भी हाइब्रिड मिले, अब हम उन सभी मान लीजिए हंड्रेड्स ऑफ हाइब्रिड मिले, थाउजेंड्स ऑफ हाइब्रिड मिले, अब उन सभी हाइब्रिड्स में हम क्या करेंगे, हम उनमें से रिकॉम्बिनेंट, सुपीरियर रिकॉम्बिनेंट हाइब्रिड को चूज करेंगे। हम चूज करेंगे कि कौन सा ऐसा हाइब्रिड है जिसमें पेरेंट्स के ज्यादा से ज्यादा डिजायर्ड कैरेक्टर डोमिनेंट फॉर्म में प्रेजेंट हो। So it is a it is the crucial to the success of breeding objective and require careful scientific evaluation of the progeny. कि जितने भी हमें प्रोजेनी ऑफस्प्रिंग मिले हैं, हाइब्रिड्स मिले हैं, उनमें से डिजायर्ड कैरेक्टर वाला हाइब्रिड कौन सा है, इस बात को हम पता कर पाए। तो ये बड़ा एक क्रूशियल साइंटिफिक प्रोसेस है। This step yield plant that are superior to both of the parent. तो इससे ऐसे हमें प्लांट मिलते हैं जिनमें दोनों ही पेरेंट से ज्यादा सुपीरियर कैरेक्टर प्रेजेंट हो, क्योंकि दोनों ही पेरेंट के डिजायर्ड कैरेक्टर प्रेजेंट होंगे। There is a self pollinated, these are self pollinated for several generation, ये अंडरलाइन कर लेना, for several generation till they reach a state of uniformity, homozygosity, so that the character will not segregate in the progeny. तो जो सुपीरियर रिकॉम्बिनेंट वाला हाइब्रिड मिला, ध्यान से सुनो, सुपीरियर रिकॉम्बिनेंट वाला हाइब्रिड मिला है, उसको बार-बार कई जनरेशन तक हम सेल्फ पॉलिनेशन कराते हैं, बार-बार कई जनरेशन तक सेल्फ पॉलिनेशन कराते हैं, जिससे उसमें प्योर लाइन कैरेक्टर वाले ऑफस्प्रिंग डेवलप हो जाए, होमोजाइगस कैरेक्टर वाले ऑफस्प्रिंग डेवलप हो जाए, जिससे कि फ्यूचर में कभी उनमें सेग्रीगेट, सेग्रीगेशन ना मिले, फ्यूचर में कभी उनमें सेग्रीगेशन ना मिले, यानी उन ऑफस्प्रिंग्स को, उन हाइब्रिड्स को हम कल्टीवेशन के लिए यूज कर पाए, जिससे हमें ऐसा प्रोडक्ट मिले जिनमें पेरेंट्स के सुपीरियर डिजायर्ड कैरेक्टर प्रेजेंट हो। ठीक है, मतलब वो रेसेसिव फॉर्म में उसके कैरेक्टर ना जाए, इसीलिए बोला सेग्रीगेट, यानी वो जो कैरेक्टर है वो दोनों ही पेरेंट के डिजायर्ड कैरेक्टर साथ साथ हमें मिले, कभी भी ये अलग ना हो, इसलिए इन्हें सेवरल टाइम सेल्फ पॉलिनेशन कराया जाता है। फिर आता है फिफ्थ स्टेप पे। अब हमने हाइब्रिडाइजेशन भी कर लिया, हाइब्रिडाइजेशन के बाद सुपीरियर ऑफस्प्रिंग, सुपीरियर प्रोजेनी को भी ऑब्टेन कर लिया, लेकिन कंफर्म होना जरूरी है। तो कंफर्म होंगे कैसे? उनकी टेस्टिंग कराएँगे। ठीक है, उनकी टेस्टिंग कराएँगे। The newly selected lines are evaluated for their yield, quality, disease resistance. तो उनका एनालिसिस होगा कि क्या वास्तव में इनमें पेरेंट के डिजायर्ड कैरेक्टर प्रेजेंट है या नहीं, वास्तव में इनमें पेरेंट के डिजायर्ड कैरेक्टर प्रेजेंट है या नहीं, तो उनकी टेस्टिंग कराएँगे, जिससे हमें पता चल पाए कि इनकी यील्ड कैसी है, इनकी प्रोडक्टिविटी कैसी है, इनकी क्वालिटी कैसी है, इनका डिजीज रेजिस्टेंस कैसा है। ये सारी बातें हमें तभी पता चल पाएँगी जब हम उनकी टेस्टिंग कराएँगे। It is done by growing these in research field and recording their performance. कैसे होगा? हम उन्हें रिसर्च फील्ड में ग्रो कराएँ और उनकी परफॉर्मेंस को रिकॉर्ड करें under ideal fertilizer application, irrigation and other crop management practices. तो जो एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट होते हैं वहां पर हाइब्रिडाइजेशन से इन्हीं तरह के प्लांट्स को डेवलप कराया जाता है और जो डेवलप्ड हाइब्रिड मिलते हैं उनका प्रॉपरली क्रॉप मैनेजमेंट टेस्टिंग वगैरह कराकर ही उन्हें सीड के फॉर्म में मार्केट में रिलीज किया जाता है। Evaluation is followed by testing the material in farmers field for at least 3 growing season at several location. तो क्या-क्या चीजें परफॉर्म की जाती है, ऐसे ही अपने मन से सीड को मार्केट में नहीं रिलीज कर देते, पहले उन्हें कई बार रिसर्च इंस्टीट्यूट्स में ग्रो कराते हैं, सूटेबल एनवायरमेंटल कंडीशन प्रोवाइड करके, सूटेबल क्रॉप मैनेजमेंट करके, सूटेबल फर्टिलाइजर एप्लीकेशन करके, फिर उन्हें फार्मर्स फील्ड में कम से कम 3 सीजन तक ग्रो कराते हैं, वो भी अलग-अलग फार्मर फील्ड में, जहां पर अलग-अलग एनवायरमेंटल कंडीशन मिलती, जहां पर अलग-अलग एनवायरमेंटल कंडीशन मिलती है वहां पर उन्हें ग्रो कराते हैं। Representing all the agrochemical climate zone, और ये भी टेस्ट करते हैं कि किस अलग-अलग तरह के क्लाइमेट जोन में ये सीड ग्रो कर सकती है। भाई जरूरी नहीं कि हाई टेम्परेचर वाले सीजन में जो प्रोडक्टिविटी मिले या हाई टेम्परेचर वाले क्लाइमेट में जो प्रोडक्टिविटी मिले वही लो टेम्परेचर वाले में भी मिले। तो ये भी हमें चेक करना है कि अलग-अलग जगह पर प्रोडक्टिविटी कैसी मिल रही है, जिससे हम ये समझ पाएंगे कि एक पर्टिकुलर टाइप की वैरायटी को कौन सा मौसम सूट करेगा, कौन सा क्लाइमेट सूट करेगा और कौन सा क्लाइमेट सूट नहीं करेगा। The material is evaluated in comparison to the best available local crop cultivator, a check for reference cultivator. तो जो मटेरियल हमें मिलेगा, जो इम्प्रूव्ड वैरायटी मिलेगी, उसको फिर हम, अ, रिलीज करेंगे किसके लिए? फार्मर्स के लिए, कल्टीवेटर्स के लिए, in the form of seeds. तब वो वैरायटी, नई वैरायटी जो है मार्केट में रिलीज होती है जिसकी प्रोडक्टिविटी ज़्यादा मिले, और तब उन्हें फार्मर्स यूज करते हैं। और क्यों यूज करते हैं भाई? अपनी प्रोडक्टिविटी को इम्प्रूव करने के लिए, ठीक है, अपनी प्रोडक्टिविटी को इम्प्रूव करने के लिए। तो ये वो पांच स्टेप्स होते हैं जो परफॉर्म किए जाते हैं किसमें? हाइब्रिडाइजेशन में। तो इससे हुआ क्या? इससे वैरायटी इंप्रूवमेंट होता है, वैरायटी इंप्रूवमेंट होता है तो उसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ती है, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी तो हमारी बढ़ती हुई पॉपुलेशन की जो फूड रिक्वायरमेंट है वो फूड रिक्वायरमेंट फुलफिल होगी, और क्रॉप इंप्रूवमेंट से जो फूड प्रोडक्टिविटी बढ़ती है बच्चों, इसी को कहा जाता है green revolution. इसी को कहा जाता है green revolution, हरित क्रांति बोलते हैं, ठीक है, green revolution कहते हैं। और किसकी वजह से आया ये green revolution? इंडिया में m s swaminathan. आगे इनके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। Father of green revolution in India m s swaminathan, कैसे आया ये हम लोग देखेंगे। तो green revolution क्या है? क्रॉप इंप्रूवमेंट से, हाइब्रिडाइजेशन से किसी भी क्रॉप की प्रोडक्टिविटी को इंप्रूव करना, ठीक है, किसी भी क्रॉप की प्रोडक्टिविटी को इंप्रूव करना, उसकी क्वालिटी को इंप्रूव करना, यही होता है green revolution. देखते हैं क्या कह रहा है। Agriculture account for approximately 33% of India's GDP. हमारी जीडीपी का 33% एग्रीकल्चर एक्वायर करता है। And nearly about 62% of total employment. आपको बताऊंगा, आप विश्वास करोगे नहीं, लेकिन जान लो, हमारे देश में, ठीक है, पहले भी मैंने डिस्कशन किया है, हमारी कंट्री में लगभग 25 सेक्टर है, 24-25 सेक्टर है जो काम करते हैं, जिसमें IT sector, automobile sector, telecom sector, ठीक है, केमिकल सेक्टर, फार्मा सेक्टर, अलग-अलग तरह के सेक्टर हैं। और ये सारे जो 24-25 सेक्टर हैं ये स्टॉक मार्केट में लिस्टेड है।
केवल एक अकेला जो सेक्टर है agriculture, agriculture sector stock market में लिस्टेड नहीं। ये वो आखिरी जो 26 सेक्टर है, ये वो सेक्टर है जो स्टॉक मार्केट में लिस्टेड नहीं, लेकिन फिर भी पूरे एम्प्लॉयमेंट का 62%, अगर मैं आज की कंडीशन बताऊं तो 62% टोटल एम्प्लॉयमेंट पूरे कंट्री में जो है वो एग्रीकल्चर सेक्टर की है, उस सेक्टर की है जो स्टॉक मार्केट में लिस्टेड नहीं है। तो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली लोग एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट है। हमारी जीडीपी का 33% पोर्शन एक्वायर है एग्रीकल्चर में, और 62% of the total employment directly या इनडायरेक्टली डिपेंड करता है किसके ऊपर, एग्रीकल्चर के ऊपर। तो बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर है हमारी कंट्री की इकोनॉमी को रन करने के लिए। In the mid sixties, mid sixties में plant breeding की टेक्निक को जो है डेवलप किया गया। In mid sixties plant breeding technique resulted in the development of high yielding varieties of wheat and rice. तो मिड सिक्सटीज में, नाइनटीन सिक्सटीज के आसपास plant breeding से व्हीट और राइस की हाई यील्डिंग वैरायटी को इंप्रूव किया, मतलब डेवलप किया गया। It lead to dramatic increase in food production in India. इसकी वजह से इंडिया में food production में इनॉर्मस इंक्रीज देखा गया और इस इंक्रीज को नाम दिया गया green revolution. The development and flourishing of agriculture, इसी को बोलते हैं हरित क्रांति, green revolution, जिससे एग्रीकल्चर को फ्लरिश किया जाए और ज्यादा से ज्यादा जो प्रोडक्टिविटी है क्रॉप की उसको इंप्रूव किया गया। किस प्रोसेस से? plant breeding प्रोसेस से, और इसी को हमने नाम दिया क्या? इसी को नाम दिया हमने green revolution. ठीक है, याद रखना ये फैक्ट। सो हुआ क्या, 1960 से 2000 तक की कहानी है। 1960 से 2000 तक वीट प्रोडक्शन इंक्रीज हुआ। ठीक है, वीट प्रोडक्शन इंक्रीज हुआ। कितना इंक्रीज हुआ भाई? 11 मिलियन टन से लेके 75 मिलियन। तो देख रहे हो 7 टाइम्स इंक्रीज हुआ 40 सालों में, 7 गुना इंक्रीज हुआ वीट प्रोडक्शन 40 सालों में। 11 मिलियन टन से कितना इंक्रीज हो गया? 75 मिलियन टन। और राइस प्रोडक्शन को लेकर भी पूछा जाता है, राइस प्रोडक्शन वाज 35 मिलियन टन से लगभग 90 मिलियन टन, 89.5 मिलियन टन तक इंक्रीज हुआ। तो लगभग 2.3, मतलब 2.3 टाइम्स वीट प्रोडक्शन 7 टाइम्स।
और क्योंकि वीट से बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट बनते हैं, अगर हम राइस के कंपैरिजन में देखें तो वीट से प्रोडक्ट बनने वाले प्रोडक्ट की वैरायटी ज़्यादा है, तो वीट का कल्टीवेशन भी ज़्यादा होता है और वीट का कल्टीवेशन ज़्यादा हुआ तो उसमें ज़्यादा इंक्रीज देखने को मिला। तो ये याद रखना है, 11 मिलियन टन से 75 मिलियन टन वीट का इंक्रीज हुआ 1960 से 2000 तक। 35 मिलियन टन से 89.5 मिलियन टन राइस का इंक्रीज हुआ। और ये सब किसकी वजह से इंक्रीज हुआ? वीट और राइस की सेमी ड्वार्फ वैरायटीज की वजह से। वीट और राइस की सेमी ड्वार्फ वैरायटीज की वजह से ये इंप्रूवमेंट, इतना बड़ा इंप्रूवमेंट देखा गया। और ये सेमी ड्वार्फ वैरायटीज किसने डेवलप की थी? ये डेवलप की थी नॉर्मन ई बोरलॉग, एक साइंटिस्ट थे नॉर्मन ई बोरलॉग। इन्होंने ही सबसे पहले प्लांट हाइब्रिडाइजेशन या plant breeding का प्रोसेस परफॉर्म कराया था और इन्होंने ही सबसे पहले सेमी ड्वार्फ वैरायटीज डेवलप की थी और इन्हें father of green revolution in world कहा जाता है। m s swaminathan को father of green revolution in India कहते हैं। नॉर्मन ई बोरलॉग को father of green revolution in world. इन्हीं के कॉन्सेप्ट्स को, इन्हीं से डेवलप की गई वैरायटीज को m s swaminathan ने इंडिया लाया और इंडियन वैरायटी से उसको क्रॉस करके एक इंडियन इंप्रूव्ड वैरायटीज को डेवलप किया, जिससे यहाँ पे प्रोडक्टिविटी बढ़ी। तो शुरुआत की थी किस, किसने? नॉर्मन ई बोरलॉग ने, और इसीलिए इन्हें father of green revolution in world कहा जाता है। Father of green revolution in world. ऐसा कई बार हम लोग देखेंगे कि इंटरनेशनल साइंटिस्ट ने कोई चीज, कोई प्रोसेस, कोई टेक्निक डेवलप की और फिर इंडियन साइंटिस्ट ने उसको यहाँ लाए और इंडिया में उस प्रोसेस को डेवलप किया। ठीक है, जैसे हम लोग डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की बात करते हैं, ठीक है, डीएनए एलेक जेफरी ने डेवलप किया था वर्ल्ड लेवल पे, तो father of DNA fingerprinting Alec Jeffrey, उसको इंडिया लाए doctor Lalji Singh. So doctor Lalji Singh is considered as father of DNA fingerprinting in India. यहाँ पर नॉर्मन ई बोरलॉग ने वर्ल्ड लेवल पे सबसे पहले प्लांट हाइब्रिडाइजेशन किया और इंप्रूव्ड वैरायटी प्रोड्यूस कराई, उसको इंडिया लाए m s swaminathan, और इसलिए उन्हें father of green revolution in India कहा जाता है। इस पॉइंट को याद रखना। इन 1963 m s swaminathan, आ गई उनकी बात, क्या बोल रहे हैं? In 1963 varieties such as Sonalika and Kalyan Sona, they are the high yield and disease resistance varieties were introduced in India. India में इंट्रोड्यूस किया गया ठीक है, इंडिया में इंट्रोड्यूस किया गया 1963 में। They are the high yield varieties जिनका डिजीज रेजिस्टेंस भी ज्यादा था और जिनकी प्रोडक्टिविटी भी ज्यादा थी। ठीक है, ये वो सेमी ड्वार्फ वेराइटीज थी जिनको इंडिया में इंट्रोड्यूस किया गया, याद रखना है। ठीक है, अब जब इंट्रोड्यूस किया गया तो एक एक करके ये ड-, भाई ये तो रिवॉल्यूशन है, चलता रहेगा, ऐसा थोड़ी है कि एक बार में बंद हो जाएगा, क्रांति है, लंबी चलेगी। तो जब एक होता है ना कि कोई नई चीज खोज ली हो तो उसकी पॉसिबिलिटीज खोजी जाती है कि इसकी क्या-क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती और कौन-कौन से हम इससे प्रोडक्ट ऑब्टेन कर सकते हैं। तो वीट और राइस को लेकर सबसे पहले शुरू करेंगे। Semi dwarf rice variety, semi dwarf rice variety जो इंडिया में आई, ये सेमी ड्वार्फ राइस वैरायटी सबसे पहले डिराइव हुई थी आई आर एट से। आई आर एट एक वैरायटी है जो डेवलप की गई थी इंटरनेशनल रिसर्च इंस्टीट्यूट फिलीपींस में, international rice research institute I R R I Philippines में डेवलप की गई थी। And Taichung native 1 from Taiwan, Taichung native 1 ये भी सेमी ड्वार्फ राइस वैरायटी है, और आई आर एट भी सेमी ड्वार्फ राइस वैरायटी है, एक फिलीपींस में डेवलप की गई थी, international rice, rice research institute Philippines I R R I. और दूसरा है ताइचुंग नेटिव 1 जो है ताइवान में डेवलप किया गया था। इंडिया में जो semi dwarf variety, semi dwarf improved variety having high yield जो डेवलप की गई वो याद रखना है जया एंड रत्ना, ये इंडिया में डेवलप की गई थी। आई आर एट फिलीपींस में, ताइचुंग नेटिव ताइवान में, Jaya and Ratna, these are semi dwarf variety which are developed in India, Jaya and Ratna याद रखना है। ठीक है, फिर बात आती है शुगर केन की। शुगर के हमने बोला ना कोई रिवॉल्यूशन शुरू हुआ तो मैक्सिमम पॉसिबिलिटी ढूंढी जाएगी कहां कहां यूज कर सकते हैं इस प्रोसेस को। तो एक बड़ा इंप्रूवमेंट आता है शुगर केन का। शुगर केन को लेकर बड़ा इंप्रूवमेंट, बड़ी बात आती है, क्या है ध्यान से सुनना। शुगर केन की एक वैरायटी थी, नाम था सैक्रम बारबेरी।
शुगर केन की एक वैरायटी थी, नाम था Saccharum barberi. It was originally grown in North India. इसको कहाँ ये आसानी से ग्रो करता था? नॉर्थ इंडिया में इसे ग्रो कराया जाता था। अब नॉर्थ इंडिया में ग्रो कराया जाता था, ठीक है, अच्छी बात है, कोई बुराई नहीं है नॉर्थ इंडिया में ग्रो कराने में। लेकिन होता क्या, इसका शुगर कंटेंट कम था, पुअर शुगर कंटेंट था और इसकी यील्ड भी कम थी। ठीक है, पुअर शुगर कंटेंट था और इसकी यील्ड भी कम थी। और वहीं साउथ इंडिया में जो ट्रॉपिकल रीजन है वहां पर भी एक शुगर केन की वैरायटी ग्रो करती थी जिसका नाम था सैक्रम ऑफिसिनरम। तो हमें दो वैरायटी मिल रही, सैक्रम बारबेरी जो नॉर्थ इंडिया में ग्रो करती थी जिसका शुगर कंटेंट कम था, यील्ड भी पुअर थी। दूसरी वो वैरायटी जो tropical region of South India में ग्रो करती थी, नाम था सैक्रम ऑफिसिनरम, जिसकी स्टेम थिक थी यानी यील्ड ज्यादा थी और हाई शुगर कंटेंट था। यील्ड ज्यादा है और हाई शुगर कंटेंट है, लेकिन वो नॉर्थ इंडिया में ग्रो नहीं कर सकता, साउथ में ग्रो कर सकता। अब क्या किया, इन दोनों को क्रॉस किया, इन दोनों का हाइब्रिड बनाया। इन दोनों के हाइब्रिड से एक ऐसा, ठीक है, इन दोनों के हाइब्रिड से एक ऐसी वैरायटी डेवलप हुई जिसमें यील्ड भी ज्यादा थी, शुगर कंटेंट भी ज्यादा था और वो नॉर्थ इंडिया में भी आसानी से ग्रो कर सकता था। ठीक है, एक ऐसी वैरायटी डेवलप की गई जिसमें desirable quality, high yield, thick stem and high sugar ability and can grow easily in North India, और नॉर्थ इंडिया में इजिली ग्रो कर सकता है। ये क्या है भाई? ये हाइब्रिड है। किसका? सैक्रम बारबेरी एंड सैक्रम ऑफिसिनरम का। ठीक है, ये याद रखना। शुगर केन को लेकर ये बात आई, इसके कैरेक्टर से क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस, कौन सा नॉर्थ इंडिया में ग्रो करेगा, कौन सा साउथ इंडिया में ग्रो करेगा, किसकी प्रोडक्टिविटी ज्यादा है और इनका जो हाइब्रिड बनेगा उसकी क्या खासियत है। नेक्स्ट आते हैं मिलेट्स। मिलेट्स की बात करें तो hybrid maize, jowar and bajra, hybrid maize, jowar and bajra have been developed in India. India में ये भी डेवलप किए जा चुके हैं। Hybrids breeding has led to the development of several high yielding varieties resistance to water stress. तो ऐसी हाइब्रिड वैरायटीज डेवलप की जा चुकी हैं जो सूखे को भी झेल जाए, वाटर स्ट्रेस, पानी की कमी को भी टॉलरेट कर सकते हैं, झेल सकते हैं।
ठीक है, तो मिलेट्स के मिलेट्स के पॉइंट में ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है, जहां पर ज्वार और बाजरा की बात आ आती है कि ऐसे हाइब्रिड्स डेवलप किए जा चुके हैं जो वाटर स्ट्रेस यानी पानी की कमी को भी टॉलरेट कर सकते हैं। तो ये भी एक इंप्रूवमेंट है। इससे भी क्या है, क्रॉप लॉस नहीं होगा, क्रॉप लॉस कम होगा, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, यील्ड बढ़ेगी, स्ट्रेस को झेलने की कैपेबिलिटी बढ़ेगी। और स्ट्रेस केवल प्रोडक्टिविटी का नहीं होता, स्ट्रेस केवल अनफेवरेबल मतलब एबायोटिक फैक्टर्स का, टेम्परेचर का, वाटर का नहीं होता, लिविंग ऑर्गेनिज्म का भी स्ट्रेस होता है। कई लिविंग ऑर्गेनिज्म जो डिजीज कॉज करते हैं। तो प्लांट इंप्रूवमेंट में केवल प्रोडक्टिविटी इंप्रूव करना मायने नहीं रखता, उनका डिजीज रेजिस्टेंस भी इंप्रूव करना इक्वली मायने रखता है। ठीक है, डिजीज रेजिस्टेंस भी इंप्रूव करना इक्वली मायने रखता है। तो ये बात भी अपने को ध्यान रखनी है। ठीक है, ये बात भी अपने को ध्यान रखनी है। जस्ट वन सेकेंड बच्चों, चलो ठीक है, तो ये बात भी अपने को ध्यान रखनी है। सो नेक्स्ट आते हैं plant breeding and disease resistance. तो ये जो हाइब्रिडाइजेशन करा रहे हैं, ये जो प्लांट्स में ब्रीडिंग करा रहे हैं, इससे हम प्लांट्स में होने वाली डिजीजेस को भी कंट्रोल कर सकते हैं। और डिजीजेस को भी कंट्रोल करेंगे तो कैसे कंट्रोल करेंगे, उनमें रेजिस्टेंस डेवलप कराएंगे। अब याद करो माइक्रोब्स में हमने बीटी कॉटन की बात कही थी। बीटी कॉटन में क्या हुआ था कि हमने माइक्रोब्स को यूज करके कॉटन में डिजीज रेजिस्टेंस डेवलप किया था, जिससे उसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ी थी। तो कई बार ऐसा होता है कि अलग-अलग तरह के पैथोजन पाए जाते हैं जो प्लांट्स में अलग-अलग तरह की डिजीज कॉज करते हैं। ठीक है, अलग-अलग तरह की डिजीज कॉज करते हैं, जैसे fungal, bacterial and viral pathogen are present that can cause various types of plant disease. So plant disease cause करते हैं और इससे क्या होता है, क्रॉप लॉस होता है। कितना लॉस होता है भाई, अप टू 20 टू 30% तो नॉर्मल बात है। एंटायर क्रॉप ये टोटल लॉस भी हो सकता है, पूरी फसल बर्बाद हो गई, पूरी प्रोडक्टिविटी खत्म हो गई, टोटल लॉस हो सकता है। So breeding and development of cultivars resistance to disease enhance food production. तो ब्रीडिंग तो ठीक है, प्रोडक्टिविटी इंप्रूव करो, लेकिन प्रोडक्टिविटी के साथ साथ और क्या इंप्रूव करना जरूरी है, प्रोडक्टिविटी के साथ साथ प्लांट्स में डिजीज रेजिस्टेंस इंप्रूव करना, यानी डिजीज रेजिस्टेंस भी चाहिए, वो भी इक्वली इंपॉर्टेंट है।
वो भी बराबर की इंपॉर्टेंस रखता है। लेकिन हम क्या करते हैं, हम यूज करते हैं पेस्टिसाइड्स यूज करते हैं, ठीक है, पेस्टिसाइड्स यूज करते हैं। तो अगर हमने plant breeding से डिजीज रेजिस्टेंस डेवलप कर दिया तो हमें पेस्टिसाइड्स यूज नहीं करने पड़ेंगे, पॉल्यूशन कम होगा भाई, बायोमैग्निफिकेशन कम होगा, हेल्थ हजार्ड, हेल्थ पे एडवर्स इफेक्ट कम होगा। तो पेस्टिसाइड्स यूज करते हैं और इन पेस्टिसाइड्स के यूज से क्या होगा, जो हार्मफुल इफेक्ट देखे जाते हैं केमिकल्स के, जो हार्मफुल इफेक्ट देखे जाते हैं वो हार्मफुल इफेक्ट कम हो जाएंगे। So before breeding know about the causative organism and the mode of transmission. तो ब्रीडिंग से पहले हमें ये भी याद करना पड़ेगा कि कोई भी पेस्टिसाइड अगर किसी क्रॉप को अफेक्ट कर रहा है तो कौन सा पेस्टिसाइड अफेक्ट कर रहा है और किस तरह से वो ट्रांस, उसका ट्रांसमिशन पाया जाता है, किस तरह से वो जो पेस्ट है वो ट्रांसमिट होता है और ज्यादा से ज्यादा क्रॉप्स को अफेक्ट करता है। सम प्लांट डिजीजेस, कुछ प्लांट डिजीजेस की बात करें, जैसे फंगल बड़ा फेमस पूछा जाता है, कौन सी प्लांट डिजीज किस तरह के पैथोजन से होती है। तो जैसे फंगल से होने वाली डिजीजेस को हम कॉमनली रस्ट और स्मट बोलते हैं, ठीक है। जैसे brown rust of wheat, wheat में ब्राउन रस्ट पाया जाता है। Red rot of sugar cane and late blight of potato, ये किस कैटेगरी में आते हैं? ये रस्ट की कैटेगरी में आते हैं जो कि फंगल डिजीज है। बैक्टीरिया से बात करें बैक्टीरियल में तो black rot of crucifers, black rot of crucifers जो कि किस तरह की डिजीज है, ये एक बैक्टीरियल डिजीज है। वहीं वायरस की बात करें तो टोबैको मोज़ेक जो कि टोबैको मोज़ेक से होता है, टर्निप मोज़ेक यानी टर्निप मोज़ेक वायरस से होता है, तो ये वायरल डिजीज है। कुछ एग्जांपल यहां देखें, ब्राउन रस्ट ऑफ वीट हम देख रहे हैं, red rot of sugar cane अभी जो हमने ऊपर लिखा उसी को, late blight of potato, black rot of crucifers, tobacco mosaic और टर्निप मोज़ेक। तो ये डिजीजेस किस तरह से दिखती हैं, इनसे जो, आ, जो वैरायटी, जो प्लांट, जो क्रॉप अफेक्ट होती है वो क्रॉप कैसी दिखती है, ये आप डायग्राम से देख सकते हो, इजीली आप डायग्राम से देख सकते हो। आपको आइडिया है इसका, आपने पहले पढ़ा हुआ है, आप इजीली समझ सकते हो, ठीक है। सो वायरल में टोबैको मोज़ेक, टोबैको मोज़ेक देख सकते हो, टर्निप मोज़ेक देख सकते हो, लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो देख सकते हैं, red rot of sugar cane देख सकते हैं। तो ये अलग-अलग तरह के पैथोजन से होने वाली अलग-अलग डिजीजेस पाई जाती है।
नेक्स्ट आते हैं method of breeding for disease resistance. अगर हमें डिजीज रेजिस्टेंस कराना है, डिजीज रेजिस्टेंस डेवलप कराना है, तो हम किस तरह का ब्रीडिंग मेथड यूज करेंगे? तो दो तरह के कॉमन ब्रीडिंग मेथड होते हैं, एक कन्वेंशनल ब्रीडिंग मेथड और दूसरा म्यूटेशनल ब्रीडिंग। कन्वेंशनल ब्रीडिंग मतलब जो हम ट्रेडिशनल पुराने पैटर्न का जो ब्रीडिंग टेक्निक यूज करते हैं उसे कहा जाता है कन्वेंशनल। और अगर म्यूटेशन इंड्यूस किया जाए कि प्लांट में या वैरायटी में एक अनप्रेडिक्टेबल चेंज देखने को मिले जिससे कि उसमें पैथोजन अफेक्ट ना कर पाए, उसमें रिकॉम्बिनेंट हो, नया जीनोम डेवलप हो, नए कैरेक्टर्स डेवलप हो, तो उसे कहा जाता है म्यूटेशनल ब्रीडिंग। देखेंगे कैसे होती है। सबसे पहले कन्वेंशनल ब्रीडिंग की बात करें। कन्वेंशनल ब्रीडिंग, हमने जो पुराने पैटर्न की ब्रीडिंग होती है उसी को हम कन्वेंशनल ब्रीडिंग कह रहे हैं। क्या स्टेप्स इन्वॉल्व होता है? वही जो हमने plant breeding में स्टेप्स लिए थे वही स्टेप्स इन्वॉल्व है। कैसा? Screening of germplasm for disease resistance source. हम ये देख पाए कि कौन-कौन से ऐसे germplasm हमारे पास रिसोर्सेज प्रेजेंट हैं जिनमें डिजीज रेजिस्टेंस है और कौन-कौन सी वैरायटी किस-किस डिजीज के लिए रेजिस्टेंस शो करती है। हाइब्रिडाइजेशन ऑफ सेलेक्टेड पेरेंट्स, अब जो डिजीज रेजिस्टेंस वाले पेरेंट चाहिए हम उनको लेकर उन्हें हाइब्रिडाइज करें, जो हाइब्रिड मिलते हैं उन्हें इवेल्युएट करें जैसे अभी हमने पहले किया था, और इवेल्युएट के बाद उनकी टेस्टिंग करें और उसके बाद उस नई वैरायटी को मार्केट में रिलीज कर दें। ये वो ट्रेडिशनल तरीका है जो अभी हमने पढ़ा था, ठीक है। ये वो ट्रेडिशनल तरीका है जो हमने पढ़ा था। इससे क्या है, इससे भी डिजीज रेजिस्टेंस डेवलप कराते हैं। किसमें किसमें हमने डिजीज रेजिस्टेंस डेवलप कराया, कैसे? कन्वेंशनल ब्रीडिंग टेक्निक से। एग्जाम्पल है, मोस्ट फेमस एग्जाम्पल है, याद रखना, ठीक है। अगर भूल गए भगवान माफ नहीं करेगा। ये एग्जाम्पल अगर भूल गए ना तो ऊपर वाला माफ नहीं करेगा, ध्यान से सुन लो। क्या क्या एग्जाम्पल है भाई? वीट की वैरायटी कन्वेंशनल ब्रीडिंग टेक्निक से डिजीज रेजिस्टेंट डेवलप किया गया। वीट की वैरायटी नाम है हिमगिरी, किसके लिए रेजिस्टेंस है? Leaf and stripe rust and hill blunt. Leaf and stripe rust and hill blunt पूछा जाता है, थोड़ा कंफ्यूजिंग है लेकिन साफ साफ सीधा क्वेश्चन आता है। दूसरा ब्रेसिका, ब्रेसिका की वैरायटी है पूसा स्वर्णिम। पूसा स्वर्णिम जो करण राई बोलते हैं, व्हाइट रस्ट, व्हाइट रस्ट के लिए रेजिस्टेंस है। ये पूसा एक्चुअली पूसा इंस्टीट्यूट है, दिल्ली में, ठीक है, पूसा इंस्टीट्यूट दिल्ली में है, वहां पर ये वैरायटीज डेवलप की गई हैं, इसलिए इनके नाम में पूसा वर्ड इंट्रोड्यूस किया गया, ठीक है। कॉलीफ्लावर की वैरायटी है Pusa Shubhra and Pusa Snowball K one. Pusa Shubhra and Pusa Snowball K one, they are resistant to black rot and curl blight, ठीक है, they are resistant to black rot and curl blight black rot. फिर काउपी की वैरायटी है Pusa Komal, it is resistant to bacterial blight, ये बैक्टीरियल ब्लाइट के लिए रेजिस्टेंट है। चिली की वैरायटी है Pusa Sadabahar, it is resistant to chilli mosaic virus, tobacco mosaic virus and leaf curl disease. तो ये क्रॉप भी याद रखना है, कौन सी वैरायटी और किसके लिए रेजिस्टेंट है, स्ट्रिक्टली याद रखना है, एग्जाम में पूछेगा, ठीक है, और भूले तो ऊपर वाला माफ नहीं करेगा। भगवान से डरो, है ना, बहुत जरूरी है भगवान से डरना, ऊपर वाला माफ नहीं करेगा। आगे आते हैं, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स आते हैं कन्वेंशनल ब्रीडिंग टेक्निक के, ठीक है, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स आते हैं कन्वेंशनल ब्रीडिंग टेक्निक के देखें तो conventional breeding technique is often considered as constrained by the availability of limited number of disease resistant gene present in various crop variety. तो कन्वेंशनल में हम क्या करेंगे, जो रेजिस्टेंस पहले से है उसी को डेवलप करा सकते हैं, ठीक है, उसी को डेवलप कराते हैं। मान लो ए वैरायटी है, उसमें किसी के लिए रेजिस्टेंस डेवलप है, हमने वो डेवलप कराया। सी में कोई और रेजिस्टेंस डेवलप है, हमने वो डेवलप, यानी वो रेजिस्टेंस ही डेवलप करा पाते हैं जो पहले से ही नेचर में प्रेजेंट है। Inducing mutation in plant and screening the plant material for resistance lead to desirable gene being identified. तो अगर हम प्लांट में म्यूटेशन कराते हैं और म्यूटेशन से म्यूटेटेड जीन को हम, अ, जो है कंटिन्यूअसली हम उसे आइडेंटिफाई करें, और हम अगर आइडेंटिफाई करें और उससे हमें पता चले कि इस म्यूटेशन से इसमें एक नई तरह की डिजीज के लिए रेजिस्टेंस डेवलप हुआ है, तो उसे कहते हैं म्यूटेशनल ब्रीडिंग, ठीक है। So plant having these desirable character can be multiplied directly और can be used in breeding. तो किसी म्यूटेशन से अगर कोई रेजिस्टेंस डेवलप होता है और उस रेजिस्ट म्यूटेटेड प्लांट को हम यूज करते हैं रेजिस्टेंस प्रोवाइड करने के लिए, हम ज्यादा से ज्यादा ब्रीड करें जिससे दूसरी वैरायटीज में हम रेजिस्टेंस डेवलप करा पाए, तो उसे कहा जाता है mutational breeding. Other breeding methods are selection among somaclonal variants and genetic engineering. तो और भी मेथड है ब्रीडिंग कराने के, हमने बायोटेक्नोलॉजी में पढ़ा है, बायोटेक्नोलॉजी में क्या है? Genetic engineering, gene modification, recombinant DNA technology जिसको कहते हैं, और इसके अलावा सोमाक्लोनल वेरिएंट, सोमाक्लोनल क्लोनल वेरिएशन भी हम परफॉर्म करते हैं। किसको ऑब्टेन करने के लिए? जो डेवलप्ड वैरायटी है वो डेवलप्ड वैरायटी या डिजीज रेजिस्टेंस को डेवलप कराने के लिए। अगला है mutational breeding. So mutational breeding की बात करें, so mutation is a process of sudden change. Sudden change का प्रोसेस इवोल्यूशन में हमने पढ़ा था। एक ऐसा चेंज जिसकी किसी ने पहले से उम्मीद ना की हो, किसी भी डायरेक्शन में हो, और वो म्यूटेशन अगर डिजीज रेजिस्टेंस डेवलप कराता है तो उसे म्यूटेशनल ब्रीडिंग कहते हैं। तो देखें, mutation is a process of creating genetic variation by changing base sequence of gene resulting in the creation of new character और ट्रेट। तो म्यूटेशन आया, पैटर्न चेंज हुआ, नया कैरेक्टर डेवलप होगा, नया ट्रेट डेवलप होगा, और नया ट्रेट डेवलप होगा तो उसके नए कैरेक्टरिस्टिक्स, नए फीचर हमें देखने को मिलेंगे। म्यूटेशनल ब्रीडिंग क्या है? It is the breeding by mutation using chemical और रेडिएशन, जिसमें गामा रेडिएशन का यूज होता है, and selecting the plant with desirable character as a source in breeding. तो एक हमने वैरायटी लिया, एक प्लांट लिया, उसमें हमने रेडिएशन या केमिकल्स के यूज से म्यूटेशन कराया, और म्यूटेशन के बाद अगर हमने उसको किसी दूसरी वैरायटी के साथ हाइब्रिड किया, हाइब्रिडाइज कराया, ब्रीडिंग कराई, जिससे कि हमें म्यूटेटेड वैरायटी वाला एक ऑफस्प्रिंग मिले और उस म्यूटेटेड वैरायटी के ऑफस्प्रिंग में डिजीज रेजिस्टेंस पाया जाए, तो उसे कहते हैं म्यूटेशनल ब्रीडिंग। जैसे example in moong bean, important है याद रखना, moong bean is resistant to yellow mosaic virus and powdery mildew were induced by mutation. तो एक म्यूटेशनल ब्रीडिंग से जो ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस कराई गई है, एग्जाम्पल है मूंग बीन, जो किसके लिए रेजिस्टेंट है? दो तरह के डिजीज के लिए, मतलब दो तरह के डिजीज के लिए, एक येलो मोज़ेक वायरस और दूसरा पाउडरी माइल्ड्यू। और मूंग बीन में ये जो रेजिस्टेंस डेवलप कराया गया है, ये कैसे डेवलप कराया गया है भाई? म्यूटेशनल ब्रीडिंग से ये रेजिस्टेंस डेवलप कराया गया, ठीक है, म्यूटेशनल ब्रीडिंग से रेजिस्टेंस डेवलप कराया गया। और क्या एग्जांपल जाता है? Many wild species have disease resistance but only very low yield. Hence, resistant genes are introduced into high yielding cultivated variety. तो कई ऐसी वाइल्ड वैरायटीज पाई जाती हैं, यानी नॉन कल्टीवेबल वैरायटीज पाई जाती हैं, ऐसी वैरायटीज जिनका नॉर्मली हम कल्टीवेशन नहीं करते। ऐसी वैरायटीज पाई जाती हैं जिनमें डिजीज रेजिस्टेंस हो लेकिन इन जिनका यील्ड बहुत कम हो, और ऐसे जीन को हम ऐसी वैरायटीज में इंट्रोड्यूस करते हैं जिनमें हमें डिजीज रेजिस्टेंस को डेवलप कराना है। So these genes are introduced into high yielding cultivated variety. High yielding cultivated variety में जिसका कल्टीवेशन कर रहा है, एग्जाम्पल क्या मिल रहा है? Resistance to yellow mosaic virus, resistance to yellow mosaic virus in भिंडी, ओखरा, ठीक है, एबेलमोस्कस एस्कुलेंटस, भिंडी में ये रेजिस्टेंस डेवलप कराया गया है। It is transferred from wild species and produced a new variety. किसकी? ओखरा की, भिंडी की। और भिंडी की ये जो नई वैरायटी डेवलप की गई है, इसका, इस डेवलपमेंट को नाम दिया गया परभणी क्रांति। ठीक है, इस डेवलपमेंट को नाम क्या दिया गया? परभणी क्रांति। बड़ा फेमस क्वेश्चन है, पूछा जाता है। परभणी क्रांति में जो है म्यूटेशनल ब्रीडिंग का एग्जाम्पल है, डिजीज रेजिस्टेंस डेवलप किया गया है किसमें? भिंडी में, लेडी फिंगर, ओखरा में, और उसे नाम दिया गया परभणी क्रांति। ट्रांसफर ऑफ रेजिस्ट, परभणी एक डिस्ट्रिक्ट है, महाराष्ट्र में पड़ता है, कर्नाटका बॉर्डर की तरफ है। So transfer of resistance gene is achieved by sexual hybridization between the target and source plant followed by the selection. तो रेजिस्टेंट जीन जो डेवलप कराया गया वो उसमें क्या-क्या ऑब्टेन किया गया भाई? सेक्सुअल हाइब्रिडाइजेशन कराया गया, और सेक्सुअल हाइब्रिडाइजेशन से किसके बीच कराया गया? वो टारगेट प्लांट जिसमें डेवलप कराया गया है और डेवलप कराना है, और उस सोर्स जहां से हमने वो डिजीज रेजिस्टेंस वाला जीन ऑब्टेन किया। कैसे कराएंगे? सेक्सुअल हाइब्रिडाइजेशन से कराएंगे। ये पॉइंट को याद रखना है, ठीक है, ये पॉइंट याद रखना। तो next, plant breeding for developing resistance to insects pest, यानी पेस्ट रेजिस्टेंस कैसे डेवलप कराएंगे प्लांट्स में, ठीक है, ये हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास में। अभी जो हमने डिस्कस किया वो hybridization, plant breeding, conventional plant breeding for disease resistance, productivity बढ़ाने के लिए, डिजीज रेजिस्टेंस के लिए, और म्यूटेशनल ब्रीडिंग हमने डिस्कस किया, जिसमें परभणी क्रांति का एक बड़ा इंपॉर्टेंट योगदान आया है। हमने इसके बारे में पढ़ा। इसमें किसको डेवलप करा गया था? Yellow mosaic virus resistant variety of भिंडी, लेडी फिंगर को डेवलप कराया गया, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में बच्चों हम लोग स्टार्ट करेंगे पेस्ट रेजिस्टेंस को डेवलप कराना, और उसमें हम लोग देखेंगे कि कौन-कौन सी ऐसी वैरायटीज इंट्रोड्यूस की गई हैं जिनमें पेस्ट रेजिस्टेंस डेवलप कराया गया है, ठीक है। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए good bye, take care and thank you.